नमस्कार दोस्तों, हम बात कर रहे थे इंग्लिश की शिक्षण विधियों को लेकर और हमने इससे पहले 12 वीडियो आपको अवेलेबल करा दिए हैं, जिसमें से आपके जो सिलेबस है शिक्षण विधियों का, उसके according one by one topic को उठाते हुए मैंने करवाए हैं। कोई ऐसे नहीं है कि बीच में से उठा के मैंने करवा दिए हैं। सीरियल वाइज जो टॉपिक हैं उसी के अकॉर्डिंग मैंने 12 वीडियो आपके लिए अवेलेबल करवाए हैं। तो ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और बेस्ट से बेस्ट तरीके से मैंने अपनी ओर से करवाए हैं, तो इसको ज़रूर देखिएगा और जो लगातार मेरे साथ जुड़े हुए हैं वो इसी क्रम में मेरे साथ जुड़े रहें, ताकि जो इंग्लिश का और सिलेबस है शिक्षण विधियों के अलावा वो भी मैं आपको करवाने की कोशिश करूँगा। तो आज हम एक और नए टॉपिक की ओर बात करेंगे जिसका नाम है इवैल्यूएशन। ये अंतिम टॉपिक है शिक्षण विधियों का। इसके बाद शिक्षण विधियों के जितने भी टॉपिक करवाए हैं उनमें मोस्ट से मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी हम करवाएंगे। तो आज हम डिस्कस करेंगे मूल्यांकन, जिसे इंग्लिश में बोलते हैं इवैल्यूएशन, और ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इंपॉर्टेंट इसलिए हो जाता है, हालांकि इससे पहले मैं आपको एक चीज़ बता देता हूँ। देखिए, कुछ ऐसे विद्यार्थी हैं जिनको ये लगता है कि इंग्लिश की शिक्षण विधियाँ हार्ड हैं, इसी वजह से वो इंग्लिश लैंग्वेज के रूप में नहीं चुनते। तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है मित्रों, ऐसी मानसिकता बनानी भी नहीं है। बहुत इजी है चीज़ें अगर आप ढंग से तैयारी करते हो। इंग्लिश भी काफ़ी इजी है, इंग्लिश में तो बहुत शॉर्ट है। आप जितनी मेहनत संस्कृत की शिक्षण विधियों, हिंदी की शिक्षण विधियों में करते हो, उतनी तो इसमें करने की आवश्यकता ही नहीं है। मैंने आपको 12 वीडियो जो अवेलेबल कराए हैं, तीन इसके मान लीजिए टोटल 15 हो गए, और एक भी वीडियो मैंने छः या सात मिनट से अबो का नहीं है, तो कम से कम नब्बे सौ मिनट हो गए। अब ये नब्बे सौ मिनट में आप शिक्षण विधियाँ क्लियर कर रहे हो तो कहाँ घाटा है भाई। तो ऐसी मानसिकता नहीं बनाइए, तैयारी करते रहिए। और ऐसा है कि ये शिक्षण विधियाँ इंग्लिश में तो आपको कुछ कीवर्ड हैं वो आपको ध्यान में होने चाहिए, मीनिंग है वो ध्यान में होने चाहिए, उस हिसाब से आप जो अदर विषय की शिक्षण विधियाँ हैं वो भी आप क्लियर कर सकते हो इंग्लिश में, इंग्लिश वाले पार्ट से। तो जिन्होंने इंग्लिश सब्जेक्ट जो है इंग्लिश लैंग्वेज के रूप में चुन रखा है तो उनको घबराने की आवश्यकता नहीं है, हार्ड कुछ भी नहीं है, थोड़ी सी मेहनत की आवश्यकता है। जितनी मेहनत मैं यहाँ पे कर रहा हूँ उससे ज़्यादा आप कहीं आपको भी करने की आवश्यकता है। ऐसा नहीं कि आप मेरे पे टिके रहें, आप खुद भी प्रश्न जो है सॉल्यूशन करते रहें। तो हम डिस्कस कर लेते हैं आज के इस वीडियो में, काफ़ी लंबा हो जाएगा फिर डिस्कस करेंगे। तो इवैल्यूएशन पे डिस्कस कर रहे हैं। अब तक हमने पढ़ा शिक्षण विधियाँ, Teaching method, सॉरी जो शिक्षण विधियाँ हैं बच्चे में किस प्रकार से पढ़ाया जाए, Teaching अप्रोचेज कौन सी अप्रोच काम में ली जाए, लैंग्वेज स्किल पढ़े थे वो हमने पढ़ा था। लेकिन अब हम पढ़ रहे हैं कि मूल्यांकन कैसे करें।
ये चीज़ें जो पढ़ा रही हैं वो आखिर में लागू हो रही हैं, कहीं बच्चों को प्रॉब्लम नहीं आ रही। वैसे तो आप देखते हैं कि मूल्यांकन हर चीज़ में होता है, अपने रियल लाइफ में भी होता है। भाई हम किसी से मिलते हैं तो भी हम अनुमान लगाते हैं या हम मूल्यांकन करते हैं कि ये हमारे लिए कैसा, इसका व्यवहार कैसा है। या हम कहीं बाज़ार जाते हैं तो कोई चीज़ खरीदते हैं तो उसके बारे में भी हम मूल्यांकन करते हैं कि ये चीज़ सही है कि नहीं है, इसका लाभ क्या है, मेरे हिसाब से ये ठीक रहेगी कि नहीं रहेगी। हर चीज़ों में मूल्यांकन है। लेकिन हम जो इस इंग्लिश में मूल्यांकन वाला टॉपिक ले रहे हैं कि जो Teaching method पढ़ा रहे हैं बच्चों में, शिक्षण विधियाँ अप्रोच काम में ले रहे हैं, वो कितनी कारगर साबित हो रही हैं, तो उसको हम जांचने के लिए मूल्यांकन करना जरूरी है। अब इस टॉपिक में से प्रश्न कैसे आते हैं, एक तो आपका प्रश्न निश्चित है, टूल एंड टेक्निक्स हैं इसकी। अच्छा, इससे पहले मैं आपको बता देता हूँ कि इसमें हम पढ़ेंगे क्या। इसमें सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे कि मूल्यांकन क्या है। दूसरी चीज़ हमने इसमें डिस्कस करेंगे कि मूल्यांकन क्यों करते हैं, क्या आवश्यकता है इसकी। तीसरी इसमें आता है कि मूल्यांकन कैसे करें, और यहाँ से एक प्रश्न आपके निश्चित आता है कि मूल्यांकन की टेक्निक्स होती हैं, कुछ टूल्स होते हैं, वहाँ से एक प्रश्न आता है। दूसरा, दूसरे और तीसरे जो प्रश्न आते हैं वो अप्लाइड क्वेश्चन इसमें से बनते हैं। हालाँकि इसके हम डिस्कस सारों पे करेंगे, ऑब्जर्वेशन, रेटिंग स्केल, सारी इसमें जो मेजरमेंट है और भी जो टॉपिक है इसमें से कोई नहीं छोड़ेंगे, कुछ भी नहीं छोड़ेंगे, तो आप निश्चित रहें। तो इवैल्यूएशन क्या है, मैंने बताया कि हर चीज़ में बच्चे में शिक्षण विधि, इसका सार तो ये है कि बच्चे में जो हम पढ़ा रहे हैं वो कितना कारगर साबित हो रहा है, कितना इफेक्टिव डाल रखा है, वो चीज़ों को मूल्यांकन करने के लिए हम पढ़ रहे हैं। तो मूल्यांकन क्या है, evaluation is the process of gathering evidence on the change in behaviour. ये एक कीवर्ड है जो आपको ध्यान में होना चाहिए, एग्जाम में आपको एजिटिंग मिलेगा अगर यहाँ से प्रश्न आता है तो। क्या आएगा, change in behaviour of learner as they progress through school, यानी बच्चे की जो स्कूल में प्रोग्रेस है उसको देखते हुए उसके व्यवहार में क्या परिवर्तन आ रहा है उसको इवैल्यूएट करना इवैल्यूएशन कहलाता है। तो ये इंपॉर्टेंट है, इसके लिए आप, अ, कीवर्ड ध्यान रख सकते हैं, चेंज इन बिहेवियर, ठीक है। Evaluation was introduced by B S Bloom, B S Bloom के द्वारा इंट्रोड्यूस करवाया था, गया था कौन सा, इवैल्यूएशन। नेक्स्ट है आपका पॉइंट है how much a child succeed, succeed का मतलब होता है सफल होना, in him aim can only determine through evaluation, यानी एक बच्चा है वो कितना सफल हो रहा है, उसका जो लक्ष्य है, अ, उसमें वो कितना सफल हो रहा है, ये जो डिटरमाइन करना होता है, ये जो इवैल्यूएट करना होता है वो किसके माध्यम से करते हैं, इवैल्यूएशन के माध्यम से। तो कहीं ना कहीं बच्चे की जो सफलता है, उपलब्धि है, उसके बारे में भी इवैल्यूएट किसके माध्यम से किया जाता है, इवैल्यूएशन के द्वारा। नेक्स्ट है it provide, provide feedback to teacher about their teaching and the learner about their teaching. मतलब क्या है कि इससे फीडबैक मिलता है किसको, अध्यापक को, their teaching, उसकी टीचिंग के बारे में, यानी जो टीचर पढ़ा रहा है उसकी टीचर, उसकी टीचिंग कितनी कारगर हो रही है, उसके लिए क्या और करना चाहिए भाई, कहीं कमी, कमी तो नहीं रहेगी टीचर को पढ़ाते समय, कौन सी अप्रोच बच्चों को समझ में नहीं आई, या फिर कोई चीज़ प्रॉब्लम आ रही है बच्चों में, तो वो चीज़ का फीडबैक मिलता है टीचर को इवैल्यूएशन के माध्यम से। बच्चा जो टीचर समय समय पर इवैल्यूएट करता रहता है तो टीचर के सामने पता आता है कि पता चलता है कि यहाँ ये कमी है, तो इससे फीडबैक मिलता है। और ऐसा नहीं है कि टीचर को ही फीडबैक मिलता है, बच्चे को भी फीडबैक मिलता है। बच्चे को भी जो यहाँ पे लिखा है ना learner about their learning teaching, मतलब बच्चे को भी फीडबैक मिलता है कि अब उसकी जो कमी कहाँ है और उसने कितना पढ़ लिया है या कितना कवर कर लिया है, कितना और बाकी है, ये चीज़ें भी इवैल्यूएट के माध्यम से बच्चे को पता चलती हैं। तो ये एक पॉइंट है, आप ध्यान रखिएगा फीडबैक वाला, तो कीबोर्ड ध्यान रखिएगा फीडबैक। नेक्स्ट है आपका it is an informal continuous comprehensive process. ये जो है कंटिन्यूस सतत है, कॉम्प्रिहेंसिव व्यापक है, जैसे सी सी ई है ना वैसे ही है, लगातार चलती रहती है और व्यापक है, व्यापक स्तर पे है। Evaluation is the tripolar system. Evaluation क्या है, एक त्रिध्रुवीय प्रक्रिया है। ऑब्जेक्टिव ध्यान रखना आपको, उद्देश्य, लर्निंग एक्सपीरियंस अनुभव और बिहेवियर चेंज, तो ये थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। ट्राइपोलर सिस्टम है, ये थोड़ा ध्यान रखिएगा ट्राइपोलर, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है आपका evaluation should be done scholastic and non scholastic, यानी शैक्षणिक और गैर शैक्षणिक दोनों में ये इवैल्यूएशन किया जाता है। नेक्स्ट है आपका point, evaluation is a new technical term introduce to design a more comprehensive concept of measurement. ये एक इवैल्यूएशन में कथन दिया गया है, किसका दिया हुआ है, जे डब्ल्यू राइटस्टोन। हालांकि ये मुश्किल से ही पूछा जाएगा, मगर फिर भी आपको ध्यान रखना है, कई जगह दे रखा है तो हाईलाइट करके तो हम इसको पढ़ लेते हैं। Evaluation is the new technical term introduce design a more comprehensive concept of measurement. किसका कथन है ये, राइटस्टोन का, ठीक है। तो आज हम इतने ही पर डिस्कस करेंगे, अगले वीडियो में हम बात करेंगे purpose of function of evaluation, purpose and function, यानी जो इवैल्यूएशन का उद्देश्य क्या है, तो इस पर हम अगले वीडियो में डिस्कस करेंगे, क्योंकि वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा। और, और भी इसके जो मेन फैक्ट हैं, मेन जो पॉइंट है उस पर डिस्कस करेंगे। तो आज के वीडियो में इतना ही, मुझे दीजिए इजाज़त, थैंक्स, बाय बाय। हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। वीडियो अच्छा लगे तो Like करें।